अभी भी यही है, पेपर में पेपर जो है एक ही दिन में होना चाहिए, क्योंकि अगर दो दिन में होगा तो फिर उसमें वही NORMALIZATION आएगा ही, जो अपने आप में बहुत विवादास्पद है। देखिए, अगर हम इसे प्रथम दृष्टया हम देखते हैं तो सुनने में हमें बड़ा अच्छा लगता है कि आयोग कितना अच्छा वो दिखा रहा है, लेकिन ये अपने आप में एक नया सवाल खड़ा करता है। अगर आयोग कहता है कि वो प्राइवेट संस्थानों की तरफ करेगा, ऐसा अखबार में भी छपा है, हिंदुस्तान में भी छपा है कि भाई वो जो है चाहते हैं कि राजकीय और सहायता प्राप्त जो संस्थाएँ हैं उन्हीं में जो है सेंटर को जो चयनित करें, और यही वजह है कि उन लोगों को जो है डिमांड के हिसाब से सेंटर जो है मिल नहीं पा रहे हैं। तो ये अपने आप में विवादास्पद है, क्योंकि आप सोचिए कि आयोग ऐसा चाह रहा क्यों, पारदर्शिता को बनाने के लिए। इसका मतलब क्या है कि जो धांधलियाँ, जो लीकेज के केस है वो प्राइवेट संस्थानों से आए हैं। समय देखिए आप कितना करीब है, उसके बाद भी कोई डेट नहीं दी गई है, कोई फिक्स डेट नहीं दी गई है। तो इसमें जाहिर सी बात है बहुत नुकसान हो रहा है छात्रों का, क्योंकि ये कोई कुछ भी कहे एक मेंटली रूप से थोड़ा डिस्टर्बेंस होता है। तो आप मान के चलिए, तो आप ये सोचिए कि अगर वो दिसंबर में नहीं भी कराते हैं तो ये हालाँकि बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाएगा, बट फिर भी भाई उनको सेंटर में दिक्कत आ रही है तो एग्ज़ाम को एक दिन में ही कराएँ, भले ही दो तीन महीने का और टाइम ले लें वो। और अगर ये दिसंबर में नहीं हुआ, बाईस दिसंबर को प्रस्तावित है जैसा कि नहीं हुआ, तो आप मान के चलिए कि 2025 में चला जाएगा, 2023 से 2025। अब ये वाला एग्ज़ाम कितना है, लेकिन अब इस छात्रों के सामने जो भी हमारे साथी हैं, जो तैयारी करने वाले हैं सिविल सेवा के, उन सबके सामने अब इस टाइम से भी ज़्यादा, टाइम से भी ज़्यादा जो बड़ी समस्या है वो NORMALIZATION है। उस पर अभी कोई भी क्लैरिटी नहीं मिली है, ना आयोग की तरफ से मिली है ना कुछ मिली है, लेकिन एक उम्मीद है कि अब शायद वो समझेंगे।
नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ Shivam Divakar और अक्सर आप लोगों के लिए वीडियो बनाता रहता हूँ। पिछले कुछ दिनों से एक मुद्दा काफ़ी ज़्यादा गरमाया हुआ था UPPCS की परीक्षा का। बहुत सारे छात्र व छात्राएँ इस परीक्षा को देते हैं। वो आयोग पर थोड़ा सा नाराज़ थे क्योंकि छात्रों को ऐसा लग रहा था कि एग्ज़ाम दो पालियों में होगा। छात्रों की मांग ये थी कि एग्ज़ाम एक ही पाली में होना चाहिए। बहुत सारे छात्रों ने मुखर्जी नगर में भी आंदोलन किया और ये आंदोलन धीरे-धीरे प्रयागराज में भी काफ़ी अधिक संख्या में छात्र जुट करके करने लगे थे और उनका आयोग से यही कहना था कि पेपर एक ही पाली में होना चाहिए। कल आयोग की तरफ से सचिव जी ने ये कहा है कि हमने कोई भी एसओपी जारी नहीं की है कि एग्ज़ाम कैसे होगा, हम छात्रों की भावनाओं को समझते हैं। तो क्या अब ये मान लिया जाए कि सब कुछ सही हो जाएगा? आज की वीडियो में हमारे साथ बात करने के लिए हैं मोहम्मद आमिर जी। ये UPPCS की तैयारी करते हैं मुखर्जी नगर में। सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूँगा आमिर जी, आपको क्या लगता है, जैसा सचिव जी ने बयान दिया है, छात्रों के बीच आकर के ये बोला है कि हमने कोई भी एसओपी जारी नहीं की है कि एग्जाम कैसे होगा, आपको क्या लग रहा है, सब कुछ सही हो जाएगा, ठीक मान लिया जाए या नहीं?
जी शिवम जी, सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद करना चाहूँगा कि ये इतना बड़ा छात्रों का मुद्दा है और इसमें पूरा जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो पूरी तरह से गायब है। इस मुद्दे पे उसका आप क्या है कि आप उसको पूरी तरह से कवर कर रहे हो, आप हैं, आप जैसे और लोग हैं, वो इस छात्रों के इस मुद्दे को समझ रहे हैं, उनकी भावनाओं को समझ रहे हैं, ये कितना अहम मुद्दा है, इसलिए मैं आपका धन्यवाद करना चाहूँगा। दूसरी बात, जब सचिव जी के बयान की बात आती है तो सचिव जी ने जो कल बयान दिया, जब हमारे बहुत सारे साथी और पूरे प्रयागराज से जो है वहाँ पे गेट, उसके आयोग के गेट नंबर तीन पे जुटे थे और एक महा आंदोलन था छात्रों का, तो उसमें छात्रों ने अपनी मांग की। लास्ट में जब सचिव जी आए, उन्होंने सचिव जी ने एक बयान, सचिव जी ने कहा कि भाई, तो सचिव जी, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, सचिव जी का बयान सुन के क्या मुझे जो हाल ही में आई वेब सीरीज, जो, जो वेब सीरीज़ थी पंचायत, उसका एक डायलॉग याद आता है कि देख रहे हो विनोद, सचिव जी कैसे गोल गोल घुमा रहे हैं। क्योंकि सचिव जी ने कहा कि भाई हमने कोई ऐसा एसओपी जारी नहीं किया है कि एग्ज़ाम को लेके एग्ज़ाम किस तरह से होगा, एग्ज़ाम में एग्ज़ाम एक शिफ्ट में होगा कि दो शिफ्ट में होगा, NORMALIZATION आएगा कि नहीं आएगा। लेकिन साथ ही आप देखें सचिव जी ने इस बात का खंडन भी तो नहीं किया कि जो भी चीज़ें चल रही हैं वो सारी अफवाहें हैं, एग्ज़ाम जिस तरह से होता आया है एग्ज़ाम ठीक उसी तरह से होगा और जल्दी हम कोई डेट निर्धारित करेंगे, उसमें एग्ज़ाम हो जाएगा। आप ये देखिए ना कि एग्ज़ाम में जैसे कहा गया है कि दिसंबर के मिड तक एग्ज़ाम करा दिया जाएगा, ठीक है, और उसके बाद आप देखिए कि मुश्किल से डेढ़ महीना बचा है अभी, तो उसमें अब वो कह रहे हैं कि भाई हमारे पास सेंटर मिलेंगे, सेंटर आएँगे, उसके बाद बताएँगे। तो आपको नहीं लगता कि इतने कम समय में ये कैसे होगा? और अब तो उनको कम से कम इस बात का खंडन करना चाहिए था। तो ये एक तरह से कुछ स्पष्ट नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी छात्रों ने क्या है कि अपनी एक उम्मीद दिखाई है। उन्होंने कहा है कि सचिव ने कि हम भावनाओं को समझते हैं और मुझे उम्मीद है कि वो, वो समझ रहे हैं, तो हो सकता है कि वो जल्दी कोई किसी निष्कर्ष पे पहुँचे। बट ये है कि छात्रों की मांग अभी भी यही है, पेपर में पेपर जो है एक ही दिन में होना चाहिए, क्योंकि अगर दो दिन में होगा तो फिर उसमें वही NORMALIZATION आएगा ही, जो अपने आप में बहुत विवादास्पद है।
मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा, जैसे अगर आयोग ये कहता है कि हमने कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है, तो ये ऐसी खबरें कहाँ से फैलती हैं कि ऐसा हो सकता है? ऐसी खबरें को कहाँ से बल मिलता है, कहाँ से सामने आ रही हैं? आप लोग तैयारी करते हैं, आप लोगों को कहाँ से ऐसी खबरें मिल जाती हैं कि ऐसा होने वाला है?
देखिए, अच्छा, ये आपने बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया। इसमें मैं आप शुरू से जाइए, जब फरवरी में एग्ज़ाम हुआ था, आर ओ ए आर ओ वाला जो एग्ज़ाम हुआ था, एग्ज़ाम होने के बाद पता चला कि पेपर लीक है। उसके बाद काफ़ी बवाल मचा और उसके बाद खबरें आने लगी। आपने भी सुना होगा, बहुत लोगों ने सुना, अलग-अलग तरह से खबरें आने लगी। बहुत सारे यूट्यूबर्स, बहुत सारे टीचर्स ने बताया कि ये पेपर can cancel होने वाला, पेपर कैंसिल, और at the end finally paper cancel हुआ। यानी कि जो खबरें आ रही थी वो सच हुई। उसके बाद खबरें आना शुरू हुई कि जो आपका मार्च में 17 मार्च को आपका जो UPPCS का पेपर प्रस्तावित था, वो पेपर भी थोड़ा इसकी संवेदनशीलता को देखते हुए कि भाई ऐसा ना हो, टाइम कम है इन दोनों के बीच में, वो पेपर भी आपका पोस्टपोन होने वाला है।
और जब हम देखते हैं तो उसका उसके बाद पता चला हमें सात, लेकिन ये पता है सात मार्च को हमारे पास एक नोटिफिकेशन आया, सात मार्च को, सत्रह मार्च को पेपर होने वाला था कि UPPCS का जो पेपर है वो अपरिहार्य कारणों से स्थगित किया जाता है, पोस्टपोन किया जाता है और इसके बाद जुलाई माह के जुलाई माह में इस परीक्षा को करा दिया जाएगा।
आप ये कैसे देखते हैं, जैसे ये परीक्षा मार्च में होनी थी, दिसंबर तक पहुँच गई, आपको क्या लगता है ये सही है, कहाँ तक सही है?
देखिए, ये एक तरह से मजाक है, ये छात्रों के साथ अन्याय है कि आप देखिए कि जो UPPCS हुआ, यूपीएससी हुआ, इन सब के एक साल करीब एक साल पहले कैलेंडर आ जाते हैं, पूरा शेड्यूल उसमें डिसाइड होता है कि आपका प्री कब होना है, मेंस कब होना है, ठीक है, इंटर फिर उसके बाद इंटरव्यू का शेड्यूल आता है बाद में, ठीक है, और उसके बाद भी इस एग्ज़ाम की खुद प्रक्रिया में लगभग लगभग 10 से 12 महीने, करीब एक साल भी लग जाता है कि भाई आपका पहले प्रीलिम्स हुआ, उसका रिजल्ट आया, उसके बाद आप मेंस देंगे, फिर मेंस का रिजल्ट आएगा, फिर आपको इंटरव्यू के लिए टाइम मिलेगा, इंटरव्यू आएगा, उसके बाद फाइनल आपका रिजल्ट आता है, तो प्रोसेस में ही एक साल लग जाता है। अब ये एग्ज़ाम मार्च में होने वाला था, उसके बाद आ गया, तो एक तरह से छात्रों को ना मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है कि मार्च में हुआ, फिर जुलाई में होने वाला है, अब अक्टूबर में प्रस्तावित था, अब अक्टूबर को होने वाला है, ठीक है, अक्टूबर में होने वाला था सत्ताईस को, अब आप देखिए सोलह अक्टूबर को, सोलह अक्टूबर को सिर्फ कितना दस दिन, सात दिन पहले आता आपके दस, आठ दस दिन पहले इस तरह से आपका नोटिफिकेशन आता है कि पेपर को पोस्टपोन कर दिया गया। अब दिसंबर के मध्य में कहा गया, और जिस तरह का माहौल चल रहा है तो उसकी भी कोई गारंटी नहीं है।
ये हो सकता है।
हाँ, होगा कि नहीं होगा।
अच्छा, मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा, आंदोलन करना छात्रों का कहाँ तक सही है? क्योंकि अगर नोटिफिकेशन आयोग जारी ही नहीं करता है तो स्टूडेंट कभी मुखर्जी नगर हो गया या फिर प्रयागराज हो गया, यहाँ पे जो आंदोलन करते हैं ये करना सही है या नहीं? कि आयोग से ये कहना है कि पेपर एक ही पाली में होना चाहिए।
देखिए, अगर चीज़ें, अगर धुआँ उठा है तो आग लगी है कहीं ना कहीं। और असल में मैंने जैसे अभी आपको बताया कि खबरें कैसे इनको बल मिलता है और खबरें सही भी हो रही हैं, क्योंकि आप देखिए जो खबरें आ रही हैं वो कुछ दिन बाद वो सही हो जाती हैं। जैसे अभी करीब एक डेढ़ महीने से पूरा माहौल चल रहा था कि UPPCS जो है पोस्टपोन होने वाला सत्ताईस अक्टूबर को नहीं होगा। इस एक डेढ़ महीने के बीच भी आयोग की तरफ से छात्रों के लिए कोई भी ऐसा नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया कि ये अफवाहें हैं, आपका एग्ज़ाम तभी होगा। और उसके बाद भी जो है अब भी संशय बना हुआ है और फिर कल भी क्लियर नहीं किया है। आप अगर देखें, सचिव जी का आप बयान देखिए, पूरा कल का प्रोटेस्ट को देखिए, हमारे बहुत सारे साथी थे उसमें भी, आप उसमें देखिए कि वहाँ भी कोई क्लियर नहीं किया है कि भाई क्या होगा। अभी वो सेंटरों की बात करें, अगर इस साल ही क्यों इतनी परेशानी आ रही है? अब दो, आप देखिए 2023 में भी देखिए, करीब 2023 में भी करीब पाँच, पाँच लाख पैंसठ हज़ार चार सौ उनसठ अभ्यर्थियों ने अप्लाई किया था। इतने लोगों की परीक्षा 2023 में भी एक दिन में परीक्षा संपन्न हुई। और अगर आप 2020 में, 2020 में देखें तो 2020 में भी पाँच लाख से पाँच लाख पचानवे हज़ार थे। उसके बाद 2021 में सबसे ज़्यादा छः लाख इक्यानवे हज़ार एक सौ कुछ स्टूडेंट, एक सौ कुछ स्टूडेंट थे। और अब की बार, अब की बार हम देख, और 2022 में भी 6 लाख से ज़्यादा थे, 6 लाख से ज़्यादा थे। और अब की बार हम देखें 2024 में, तो 2024 में हमारे पास जो है पाँच लाख छिहत्तर, पाँच लाख छिहत्तर हज़ार एक सौ चौवन अभ्यर्थी आए हैं, तो उनसे कम ही है। एंड हम देखें जब आर ओ वाले इतनी सारी न्यूज़ पेपर्स में आ रहा है, बहुत सारे न्यूज़ पेपर देखिए आप, अक्टूबर सितंबर में अमर उजाला ने भी छापा है और हिंदुस्तान ने भी छापा है, कई सारी खबरें आई हैं कि आयोग इनको दो पालियों में करा सकता है। आर ओ ए आर ओ के पास भी जो है दो सेंटरों की कमी पड़ रही है, क्योंकि उसमें करीब दस लाख छिहत्तर हज़ार समथिंग कुछ फॉर्म है, करीब ग्यारह लाख आप मान के चलिए, तो इतने नहीं करा सकता। लेकिन अगर फिर अगर वो उसके ग्यारह लाख के लिए दो सेंटर बना सकता है, तो वो ग्यारह लाख के आधे पीसीएस में, तब फिर तब भी पीसीएस तो एक ही सेंटर पे बन सकता है, एक, एक ही दिन में हो सकता है।
अच्छा, मैं आपसे एक सवाल मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा, जैसे बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा कह रहे थे कि ऐसा बताया जा रहा है कि आयोग चाहता है कि जितने भी सेंटर बने वो गवर्नमेंट स्कूल में बने, प्राइवेट में ना बने, कि कहीं ना कहीं नकल ना हो पाए। इस पे आप क्या कहना चाहेंगे, ये सही है या गलत?
देखिए, अगर हम इसे प्रथम दृष्टया हम देखते हैं तो सुनने में हमें बड़ा अच्छा लगता है कि आयोग कितना अच्छा वो दिखा रहा है, लेकिन ये अपने आप में एक नया सवाल खड़ा करता है। अगर आयोग कहता है कि वो प्राइवेट संस्थानों की तरफ करेगा, ऐसा अखबार में भी छपा है, हिंदुस्तान में भी छपा है कि भाई वो जो है चाहते हैं कि राजकीय और सहायता प्राप्त जो संस्थाएँ हैं उन्हीं में जो है सेंटर को जो चयनित करें, और यही वजह है कि उन लोगों को जो है डिमांड के हिसाब से सेंटर जो है मिल नहीं पा रहे हैं। तो ये अपने आप में विवादास्पद है, क्योंकि आप सोचिए कि आयोग ऐसा चाह रहा, क्यों? पारदर्शिता को बनाने के लिए। इसका मतलब क्या है कि जो धांधलियाँ, जो लीकेज के केस है वो प्राइवेट संस्थानों से आए हैं, और अगर प्राइवेट संस्थानों से आए हैं तो फिर उन पर कार्रवाई क्यों नहीं हुई, और अगर कार्रवाई हुई तो किस पे हुई? इसका मतलब क्या है? और आप क्या करेंगे? आप क्या है कि मर्ज को ठीक नहीं करेंगे, आपको मरीज को ही ख़त्म कर देंगे। भाई अगर कहीं क्या सारे प्राइवेट, ये भी बताया जाए कि सारे प्राइवेट स्कूलों में धांधली हुई है और उनको रोकने में नाकाम क्यों हुए? कल को किसी सरकारी संस्थान में अगर इस तरह का आया तो क्या सरकारी संस्थान में भी एग्जाम नहीं होगा? और कल सचिव जी ने यह भी कहा कि भाई आयोग के पास अपने सेंटर तो होते नहीं हैं, आयोग तो सब जिलों के ऊपर डिपेंड है, जिलों से सेंटर लेगा करेगा, तो आयोग के पास अपने सेंटर होते नहीं है, तो कल को अगर किसी गवर्नमेंट संस्थान में भी अगर ऐसा हुआ तो क्या आयोग सेंटर ही नहीं बनाएगा? फिर क्या करेगा? ऑनलाइन एग्जाम के सिस्टम में आप दे चुके हैं, चाहे वो ने नीट का मामला हो चाहे नेट का मामला हो, उनमें भी ध्यान जो ऑनलाइन एग्जाम कराने वाली एजेंसियां उनमें भी सवाल खड़े हो गए। अभी पीछे कितना मुद्दा चला है, तो फिर क्या होगा, कैसे होगा? आयोग फिर क्या कहाँ एग्जाम कराएगा? आयोग अपनी एक प्रिंटिंग प्रेस नहीं लगा रहा, आयोग के पास अपनी प्रिंटिंग प्रेस होनी चाहिए।
मैं आपसे ये भी जानना चाहूँगा, जो पेपर मार्च में होना था वो दिसंबर की तरफ जा रहा है और अभी भी कोई तारीख तय नहीं की गई है शायद, तो आप लोग इस पे भी नाराज़ हैं थोड़ा सा?
देखिए, नाराज़गी तो ज़ाहिर सी बनती है क्योंकि जो A R O R O A वाला पेपर है वो 2023 का पेपर है। अब आप देखिएगा कि दिसंबर एंड हो गया, 2024 हो गया, और अगर ये दिसंबर में नहीं हुआ, 22 दिसंबर को प्रस्तावित है जैसा कि नहीं हुआ, तो आप मान के चलिए कि 2025 में चला जाएगा, 2023 से 2025। अब ये वाला एग्ज़ाम कितना है, लेकिन अब इस छात्रों के सामने जो भी हमारे साथी हैं, जो तैयारी करने वाले हैं सिविल सेवा की, उन सबके सामने अब इस टाइम से भी ज़्यादा, टाइम से भी ज़्यादा जो बड़ी समस्या है वो NORMALIZATION है। उस पर अभी कोई भी क्लैरिटी नहीं मिली है, ना आयोग की तरफ से मिली है ना कुछ मिली है, लेकिन एक उम्मीद है कि अब शायद वो समझेंगे। तो आप मान के चलिए, तो आप ये सोचिए कि अगर वो दिसंबर में नहीं भी कराते हैं तो ये हालाँकि बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग हो जाएगा, बट फिर भी भाई उनको सेंटर में दिक्कत आ रही है तो एग्ज़ाम को एक दिन में ही कराएँ, भले ही 2-3 महीने का और टाइम ले लें वो, लेकिन एक बार एग्ज़ाम सही से होना चाहिए, क्योंकि ये सबको पता है, ये सबको पता है कि अगर एग्ज़ाम दिसंबर में हुआ, आनन फानन में एग्ज़ाम कराया, एग्ज़ाम को 2 दिन कराया गया, तो फिर वही वो NORMALIZATION का फॉर्मूला लाना ही होगा, और वो लाएँगे तो वो इतना विवादास्पद है, वो चीज़ें जाएँगी, फिर केस होगा, कोर्ट जाएँगे, मामले इस तरह फंसेंगे, तो वो इससे भी ज़्यादा हो जाएगा। इसीलिए इस मुद्दे पे वैसे तो ये बहुत गलत है क्योंकि इतना टाइम है, लेकिन इस मुद्दे पे देखते हुए हम जब हमारे सामने 2 समस्याएँ हैं, 2 बुराई, तो उसमें से एक को हम इसको टाइम को चुन सकते हैं कि भाई ठीक है थोड़ा आगे हो जाए लेकिन ठीक से हो।
आपको क्या लगता है आमिर साहब, क्या अब जो आयोग है वो सही टाइम को निर्धारित करके पेपर कराएगी या नहीं? क्या छात्रों की बातों को आयोग मानेगा या फिर नहीं? क्योंकि ये बात काफ़ी गंभीर बनी हुई है कि कब होगा, कैसे होगा, और जो छात्र कहीं ना कहीं तैयारी कर रहे थे वो लोग काफ़ी डिमोटिवेट हो रहे हैं, उनको आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मेरा, मैं अगर अपना देखूँ या मैं आपको बताऊँ, आप या आप भी देख रहे हैं, ये सब लोग देख पा रहे होंगे कि ये शायद देश में आज तक का पहला ऐसा आंदोलन है जिसमें प-, भाग लेने वाला कोई भी इंसान या जिससे जुड़ा कोई भी इंसान जो है, एक भी इंसान इस NORMALIZATION को लेके, इस, इस समस्या को लेके इसके समर्थन में नहीं है। तो मुझे लगता है कि आयोग भी इस गंभीरता को, इसकी गंभीरता को समझेगा, और जो जैसा कि सचिव जी ने कहा भी है कि हम जो छात्रों की भावनाओं को ध्यान में रख के ही काम करेंगे, तो मुझे लगता है कि इस चीज़ का जो है वो मानेंगे और इस चीज़ को, क्योंकि ये अपने आप में खुद विवादास्पद है तो नहीं चाहेगा आयोग भी कि ये फंसना। और दूसरा, जैसे आपने बात की मुख्यमंत्री जी की, तो अगर उनको देखें हम, जैसे अभी यूपी, यूपी पुलिस वाला एग्ज़ाम कैंसिल हुआ था, उस पर भी उन्होंने अपना बड़ी एकदम प्रखरता से किया, और यूपी में कई सारे जो है उन्होंने उस टाइम पे भी एसआईटी का गठन किया, तुरंत जांच के आदेश दिए, एग्ज़ाम को दोबारा करवाने का किया, छात्रों के हक में बहुत सारा किया कि जब छात्र दोबारा एग्ज़ाम देने आएँगे तो फ्री में आएँगे, बसों में उनका नहीं आएगा। तो मतलब जिस तरह अगर देखें वो छात्रों की समस्याओं को समझते हुए आए हैं, तो मुझे लगता है कि इस मामले में भी वो इसे समझेंगे। और मैं खुद यहाँ से कहना चाहूँगा कि माननीय मुख्यमंत्री माननीय मुख्यमंत्री जी छात्रों के इस मामले पर संज्ञान लें और वो आयोग आयोग के साथ बात करें, आयोग को करके आपस में मिल के जो है इस समस्या का निदान करने की कोशिश कोशिश करें, ये मेरा मुख्यमंत्री जी से निवेदन है। और दूसरा जैसे कि
जो छात्र डिमोटिवेट हो रहे थे कि यार अगर एक ही पाली में नहीं हुआ एग्ज़ाम तो हम सबकी तैयारी का क्या होगा, मिट्टी में मिल जाएगी।
हाँ देखिए, ये अपने आप में ना लगातार ये शुरुआत से हो रहा है, क्योंकि जब एग्ज़ाम सत्रह मार्च को होने वाला था कि अफवाहें कि भाई पोस्टपोन होने वाला, पोस्टपोन होने वाला, उसमें भी कभी नहीं किया। आप मान के चलिए कि सिर्फ सात मार्च को, सात मार्च को नोटिफिकेशन जारी होता है कि एग्ज़ाम पोस्टपोन किया जाता है जुलाई के मध्य में होगा, ठीक है। उसके बाद अब छात्र इंतजार कर रहा है, जुलाई के लिए तैयारी कर रहा है कि भाई जुलाई में होगा। उसके बाद क्या होता है कि तीन जून को एक फिर से नोटिफिकेशन आता है आयोग की तरफ से तीन जून को कि एग्ज़ाम जो है सत्ताईस अक्टूबर को UPPCS का एग्ज़ाम होगा एंड बाईस दिसंबर को आपका आर ओ आर ओ वाली परीक्षा कराई जाएगी। अब छात्र अपना आराम से तैयारी कर रहा था। अब एक डेढ़ महीने से ये फिर अफवाहें लगातार चल रही हैं, सब छात्र परेशान है मेंटली रूप से, तो डिस्टर्ब तो जाए होता है। फिर एक ये नया विवाद निकल के आ गया NORMALIZATION का, तो लगातार कसमकश चल रही है, सब चल रहा है। लेकिन आप फिर फिर वही टाइमिंग आप देखिए, वही दस दिन पहले सोलह अक्टूबर को, सत्ताईस को एग्ज़ाम होना है, सोलह अक्टूबर को जो है वहाँ से नोटिफिकेशन आता है कि एग्ज़ाम जो है आपका स्थगित किया जाता है और यह एग्ज़ाम दिसंबर के दिसंबर के मध्य तक करा दिया जाएगा। लेकिन समय देखिए आप कितना करीब है, उसके बाद भी कोई डेट नहीं दी गई है, कोई फिक्स डेट नहीं दी गई है। तो इसमें जाहिर सी बात है बहुत नुकसान हो रहा है छात्रों का, क्योंकि ये कोई कुछ भी कहे एक मेंटली रूप से थोड़ा डिस्टर्बेंस होता है। लेकिन बाकी यही है कि मैं अपने सभी साथियों से यही कहूँगा कि सब जो है अभी दिसंबर को मान के ही चलें। बाकी बहुत हद तक चांस है कि परीक्षा दिसंबर में नहीं हो पाएगी, कि जिस तरह समझ में आ रहा है। लेकिन मान के चलिए अपनी तैयारी जो है, तैयारी को ऐसे डिस्टर्ब ना करें और बहुत ज़्यादा जो अफवाहें हैं उन पे भी ध्यान ना दें। और आयोग से भी मेरा यही कहना है कि जब जिस तरह की अफवाहें आती हैं, जिस तरह जैसे कई बार क्या होता है कि आप देखेंगे कि भाई रोज़ वहाँ से पत्राचार का जो है वायरल हो जा रहा है कि भाई यहाँ न्यूज़पेपर में चीज़ें छप रही हैं, आप देखिए न्यूज़पेपर में, तो आयोग को ऐसे सब ऐसी चीज़ों में आके आयोग को आगे जो है थोड़ा इच्छा शक्ति दिखाते हुए, थोड़ा सा छात्रों के हित को समझते हुए ऐसी अफवाहों को जो है इनको आके करना चाहिए कि भाई ये अफवाहें हैं और इस पर कोई इनका खंडन करना चाहिए और अपना जो है नोटिफिकेशन उसको जारी करना चाहिए। तो अभी सभी साथियों से यही है कि वो अच्छे से अपना तैयारी करते रहें, एग्ज़ाम चाहे दिसंबर में हो, चाहे एग्ज़ाम मार्च में हो या अप्रैल में हो, जब भी एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम तो होगा ही। और बाकी उम्मीद है कि एग्ज़ाम जब भी होगा अब एक ही शिफ्ट में होगा।